हेलो एंड welcome guys, स्वागत है आपके अपने channel IND PLUS में। गाइस इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं freecharge pay later की लिमिट बैंक में transfer करने की। वैसे तो गाइस आप लोगों को काफ़ी एप्लीकेशनों में फ्री चार्ज का ऑप्शन मिल जाएगा, वहाँ पे फ्री चार्ज का तो ऑप्शन आ रहा है, लेकिन फ्री चार्ज को लॉगिन करने के बाद उसके अंदर पे लेटर का ऑप्शन नहीं आ रहा है। वैसे में अगर आपको अपने freecharge pay later की लिमिट अपने बैंक में transfer करना है तो एक ही रास्ता है जो अभी वर्क कर रहा है। यहाँ पे गाइस आप फ्री चार्ज के थ्रू अमेजोन का गिफ्ट कार्ड बाय करिए और उसको अपने बैंक में transfer कर लीजिए। जो कि गाइस मैं आप लोगों को बता भी देता हूँ कि कैसे आप अमेजोन का गिफ्ट कार्ड यहाँ से बाय करेंगे और उसके बाद कैसे आप लोग अमेजोन के थ्रू उसको अपने बैंक में transfer करेंगे। जो कि गाइस यहाँ पे आप लोग मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, उसके बाद गाइस यहाँ पे आपके सामने गिफ्ट कार्ड का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप सिंपली इस पर क्लिक करोगे। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस ऊपर ही आप लोगों को अमेजोन पे का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप लोग सिंपली इस पर क्लिक कर लोगे। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आप लोग जो है कोई भी गिफ्ट कार्ड सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे फॉर your self का जो ऑप्शन है इसको क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। इसके बाद गाइस यहाँ पे आपको अमाउंट एंटर करना होगा कि आप कितने अमाउंट का गिफ्ट कार्ड बाय करना चाहते हो। तो आपको जितने पे लेटर की लिमिट अपने बैंक में transfer करना है सिंपली उतना अमाउंट आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे गाइस आपको सौ रुपये से लेके दो हज़ार तक का ऑप्शन मिल जाता है। अदर अमाउंट का भी ऑप्शन आप लोगों को यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे नीचे आपका नाम आ जाएगा, मोबाइल नंबर आ जाएगा एंड ईमेल आईडी आ जाएगी, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद गाइस आप पेमेंट वाले ऑप्शन पे आ जाओगे। यहाँ पे गाइस आपको जो है पे लेटर का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे यूपीआई का भी ऑप्शन मिल जाएगा, फ्री चार्ज यूपीआई से भी पेमेंट कर सकते हो, यानी कि फ्री चार्ज पे जो बैंक अकाउंट आपने लिंक कर रखा है उससे भी पेमेंट कर सकते हो। नीचे आओगे तो नीचे गाइस आप लोगों को और भी ऑप्शन मिल जाएंगे, अदर यूपीआई ऑप्शन मिल जाएंगे, ठीक है, जैसे गूगल पे, फ़ोन पे या फिर पेटीएम वगैरह। और नीचे अगर आपने कोई कार्ड वगैरह भी ऐड कर रखा होगा तो आपके सामने कार्ड वगैरह भी आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमें इसकी पे लेटर की लिमिट बैंक में transfer करना है, तो ऊपर ही आप लोगों को यहाँ पे पे लेटर बैलेंस से शो हो जाएगा। जितनी भी आपकी लिमिट होगी, जितने का भी आप गिफ्ट कार्ड बाय करना चाहते होंगे तो ये यहाँ पे शो हो जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे ऑटोमेटिक ही पे लेटर पे सेलेक्ट रहेगा, आपको कुछ नहीं के लिए पे नाउ पे क्लिक कर देना है। अब पे नाउ पे क्लिक करने के बाद गाइस आपका जो गिफ्ट कार्ड है वो यहाँ पे सक्सेसफुली परचेज हो जाएगा, जो कि अभी ट्रांजेक्शन यहाँ पे हमारी पेंडिंग है और जो कि यहाँ पे देख सकते हो हमारी जो ट्रांजेक्शन है वो सक्सेसफुली हो चुकी है, ठीक है। हमारे ईमेल पे गिफ्ट कार्ड सेंड कर दिया गया है और उसके बाद हमारे पास मैसेज वगैरह भी आ चुका है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो गाइस हमारा जो गिफ्ट कार्ड है वो रिसीव हो चुका है। चलिए हम इसको यहाँ पे जो कोड है इसको कॉपी कर लेते हैं और इसके बाद चलते हैं अमेजोन पे ऐड करके इसको अपने बैंक में transfer कर लेते हैं। तो फाइनली हमने अमेजोन एप्लीकेशन को ओपन कर लिया। इसके बाद सिंपली नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद गाइस यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है ऐड गिफ्ट कार्ड का, तो आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद गाइस जो आपने गिफ्ट कार्ड वहाँ पे कॉपी करा, जो आपको मेल पे गिफ्ट कोड रिसीव हुआ था, सिंपली आपने उसको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पे हमने गिफ्ट कार्ड पेस्ट कर दिया। उसके बाद गाइस यहाँ पे ये जो कैप्चर आ रहा है यहाँ पे फिलअप करने के लिए बोल रहा है, तो चलिए हम कैप्चर भी एंटर कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने कैप्चर कोड भी एंटर कर दिया और गिफ्ट कोड भी एंटर कर दिया, ठीक है। उसके बाद नीचे देख सकते हो ऐड टू your balance का ऑप्शन आ रहा है, तो आपने सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। अब इस पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो हंड्रेड रुपये का वाउचर है वो यहाँ पे ऐड हो चुका है। अब इसके बाद हमें क्या करना है कि इसको बैंक में transfer करना है। इसको गाइस आप लोग दो तरीके से बैंक में transfer कर सकते हो। एक तो आप लोग किसी अदर एप्लीकेशन का यूज कर सकते हो, जैसे कि स्नैप पे हो गया या पेड की एप्लीकेशन हो गया, उसके थ्रू इसकी अमाउंट को बैंक में transfer कर सकते।